आज कुछ नया कॉन्सेप्ट लेकर आया हूं मैं। आपने कई बार देखा होगा कि नंबरों में आता है 1.5, कोई दिक्कत नहीं होती है। नंबरों में आ जाता है 2.5, कोई दिक्कत नहीं होती है। नंबरों में आ जाता है 2.75, अब क्या करें? आदमी कंफ्यूज हो जाता है कि ये 2.75 है, लेफ्ट से लेफ्ट से 3.25 है। ये कैलकुलेशन को हमारी इतनी कठिन बना देते हैं कि यार 2.75 को इससे गुणा करना है, 3.25 को इससे गुणा करना है। अब हम सोच में पड़ गए कि यार 3.25, 2.75 कुछ कॉमन लेंगे, क्या करेंगे? तो साथियों इस तरह के सवालों के लिए ही मैं आपको एक छोटी सी ट्रिक बताने वाला हूं। बहुत ध्यान से मेरी ट्रिक को सुनना, बहुत ध्यान से मेरी ट्रिक को समझना, ठीक है? अगर अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर भी करना, ठीक है? आओ, ट्रिक बेसिकली मेरी क्या है, एक मिनट, ट्रिक बेसिकली क्या है? अच्छा, सबको पता है पॉइंट फाइव का मतलब क्या होता है? सबको पता है पॉइंट फाइव का मतलब वन बाई टू होता है। सबको पता है ना कि पॉइंट फाइव का मतलब वन बाई टू। बिल्कुल ऐसे पढ़ा रहा हूं जो आपने स्कूल में पढ़ा होगा लेकिन आपने ध्यान नहीं दिया होगा। वही चीज मैं आपको ध्यान दिला रहा हूं कि आपने पढ़ा हुआ है, अब ध्यान देना है कि पॉइंट फाइव वन टू होता है। अगर साथियों इसका भी आधा कर दूं तो पॉइंट टू फाइव है ना, इसका आधा पॉइंट टू फाइव कितना होता है, वन बाई फोर होता है। अगर इसका भी आधा कर दूं तो इसका भी आधा करो। आपने कहा इसका आधा करने का मतलब क्या हो जाएगा कि पॉइंट टू फाइव को दो से भाग करो। अब आप करोगे सर कैसे करें, तो आपने कहा सर पॉइंट हटा दिया मैंने, दो जीरो लगा दी। फिर आपने कहा सर ये हो गया आपका कितना, डिवाइड करना है तो पच्चीस बाई दो और अपॉन में हंड्रेड, तो आपने कहा तो साढ़े बारह हो गया और अपॉन में हंड्रेड हो गया। फिर आपने पॉइंट हटाया जीरो किया, आपने कहा जीरो पॉइंट वन टू फाइव। इतना क्यों करते हैं हम लोग? हमारा दिमाग खराब हो जाता है इस तरह की कैलकुलेशन में। मेरा मानना है कि आप इनसे बचिए, इस तरह की कैलकुलेशन से बचिए। आपने इसका आधा किया तो आपने कहा zero point one two five, one by eight. ये बात समझ में आ रही है? एक बार हाँ या ना बोलो। अब इस चीज का इंप्लीमेंटेशन कैसे मैं समझाने वाला हूं, देखो साथियों ध्यान से देखना। लेट सपोज आ गया 1.5, तो आप क्या लिखोगे, 1 तो है ही, 0.5 का मतलब वन बाई टू, इसकी वैल्यू हो गई थ्री बाई टू। हाँ या ना बोलो। कहीं पर आ गया 1.125, तो आप लिखोगे 1 तो है ही plus one by eight, so your answer is nine by eight. Everyone say yes और नो। कुछ भी आ सकता है यार, कुछ भी आ सकता है, हमको समझना है कैलकुलेशन को। कहीं पर आ गया 3.25, तो आप क्या करोगे, 3 तो है ही, 0.25 का मतलब एक बाई चार, चार तीन बारह और एक तेरह बाई चार। ये वाली कहानी कितने लोगों को समझ में आ चुकी है?
चौंतीस सौ पचास लोग देख रहे हैं, शेयर नहीं कर रहे हैं लोग और लाइक भी कम कर रहे हैं। ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज है, मैं आपको समझा रहा हूं आज, बहुत इंटरेस्टिंग। अभी एग्जाम में एक सवाल आया था तो बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो गए थे कि 5.25 इंटू आया था 84। अब साथियों एक बात बताओ, एक छोटी सी कैलकुलेशन हमें परेशान कर रही है, हम लोगों ने स्कूल में पढ़ा लेकिन हम फिर भी कंफ्यूज हो रहे हैं। आप मुझे एक बात ईमानदारी से बताओ, कोई कैलकुलेशन अगर हमें परेशान कर रही है इसका मतलब यह है कि हमने उसमें ध्यान नहीं दिया। देखो मैंने कहा इसको 5.25 ये 5 हो जाएगा, 0.25 एक बाई चार हो जाएगा और इनटू में 84, ऐसे कर लो तो 84 का 5 गुना 420, 1 बाई फोर कितना हो जाएगा, चार दूनी आठ, चार एकम चार, 441 is your answer. हम्म, जवाब दीजिए साथियों, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है पहले ये बताओ। <clears throat> कम ऑन, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ये थम्स अप, या फिर आप ऐसे भी कर सकते थे कि फाइव वन बाई फोर इक्कीस बाई चार इंटू एट्टी फोर, तो एट्टी फोर से काट दिया, इक्कीस का स्क्वायर फोर फोर्टी वन। तो बताओ बेस्ट है कि नहीं है, बेस्ट है कि नहीं है? अब मैं आपको सवाल दे रहा हूं, अब आपको पता चलेगा कि कैलकुलेशन जो आप बार बार बोलते हो ना, मेरी स्पीड नहीं आती है सर, मेरी स्पीड नहीं आती है। आप लेट सपोज, लेट सपोज मैंने एक चीज और दी आपको, हटाओ इसको भी, अब घूम जाओगे एग्जाम में, आप कहोगे सर 8.75 इंटू 96 आ गया। अब यहां आप, आपने पूरा सवाल सॉल्व कर लिया, यहां फंस गए। तो फिर वही बात है कि आपने क्या कहा, 0.25 का मतलब एक बाई चार, तो आपने कहा 0.75 का मतलब तीन गुना है, तीन बाई चार, तो आपने कहा ये 8 है प्लस का तीन बाई चार है, इंटू में 96 है, आठ चौको बत्तीस और तीन पैंतीस बाई चार है, इंटू में 96, तो चार से आपने काटा चौबीस, चौबीस तिया बहत्तर, चौबीस पंजे एक सौ बीस, जीरो दो और दो चार, सात और एक आठ, आठ सौ चालीस। साथियों मेरी स्पीड मजा आ रही कि नहीं आ रही है? कम ऑन, अब मेरी स्पीड को पकड़ पा रहे हो ना कि मैं जो बताने की कोशिश कर रहा हूं वो कैसी है। अब अपने सवाल पे आते हैं वापस। अब आपको मुझे क्वेश्चन बताना है, जिस सवाल पे मैं आपको छोड़ के गया था वही सवाल है। बहुत बड़ा सेशन है, बहुत लंबा सेशन है, छोड़ के मत जाइएगा, बहुत कुछ सीखने वाले हो आज। चलो सबसे पहला सवाल कौन जवाब देने वाला है? ढाई से मल्टीप्लाई करनी, it's a very easy question. बनाओ बनाओ शाबाश, ट्राई दो करो, 3600 बच्चा देख रहा है सेशन को।
अब देखो सेम अप्रोच है, आप क्या करोगे, 328, ढाई का मतलब पांच बाई दो है ना, तो दो से आप काटोगे 16 बार, दो से चार बार, पांच से मल्टीप्लाई करनी है, टू एट जा सिक्सटीन, टू टू जा फोर, आठ सौ बीस, your answer. No pen no paper, solve without calculator. आपको शकुंतला देवी नहीं बनना, लेकिन आपको इस कोशिश करनी है कि मैं कैलकुलेट तेजी से कर पाऊं तभी मेरा सिलेक्शन होगा, अदरवाइज मैं तो दिमाग, मैं तो एग्जाम में यही करता रह जाऊंगा, पॉइंट हटा जीरो लग गया, फाइव से ये सब करने का टाइम नहीं होता मेरे पास। अगला सवाल, अच्छा फाइव का ट्रिक और देख लो, किसी भी नंबर को पांच से मल्टीप्लाई करना है, पांच को लिख सकते हैं दस बाई दो। तो मैंने कहा लाइक जैसे पिछले सवाल में मैंने आपसे कहा था कि लाइक, कहां गया क्वेश्चन, ये रहा, जैसे मैंने आपसे कहा था कि तीन सौ अट्ठाईस है, इसको पांच से गुणा करना है तो इसको दो से भाग कर दिया, सोलह बार, चार बार और एक जीरो, समझ रहे हो ना, पांच से मल्टीप्लाई कर दिया तो मैंने आपसे क्या कहा, एक मिनट, है ना, पॉइंट समझ रहे हो, तो ये कितना हो जाएगा वन सिक्सटी फोर, क्योंकि आप पांच को लिख सकते हो कितना, दस बाई दो, पॉइंट समझ रहे हो ना मेरा, देखो फिर से देखो, फिर से देखो इसको, देखो सर क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं, मैंने कहा ये तीन सौ अट्ठाईस है, मैंने कहा इसको लिखा पांच बटे दो, और तीन सौ अट्ठाईस को पांच से गुणा करना है तो इसको दो से भाग कर दो, या पहले इसको पहले भाग करो, तो आपने कहा वन सिक्सटी फोर इंटू पांच करना है, तो मत करो पांच से मल्टीप्लाई, इसको दो से डिवाइड, टू एट जा सिक्सटीन, टू टू जा फोर, समझ रहा है ना। और क्या किया, फाइव को दस अपॉन दो नीचे आ जाएगा, दस ऊपर और एक जीरो और, ये आपका answer. Come on thumbs up, समझ आ रहा है तो चलो अगला सवाल खुद से करेंगे। तीन सौ अट्ठाईस, two point seven five, your answer, hurry up, आ जाओ। क्या करोगे, टू पॉइंट सेवन फाइव, तो तीन सौ अट्ठाईस, तो क्या लिखेंगे इसको, टू सेवन फाइव को तीन बाई चार, चार दूनी आठ, तीन ग्यारह बाई चार, हाँ या ना बोलो। अब चार से डिवाइड कर लो, फोर एट जा चार दूनी आठ इंटू ग्यारह, और ग्यारह का रूल मैंने कल बताया था, कल की क्लास का था, देख लेना, तो टू आ जाएगा, आठ और दो दस का जीरो, कैरी वन, नौ सौ दो, आंसर। Calculation कितनी सुपर हो रही है यार, मतलब मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर इस तरह की कैलकुलेशन सब बच्चे सीख गए ना तो आप बहुत ज्यादा आपकी स्पीड बढ़ने वाली है। मतलब ये समझ लो गाड़ी का अगर कहते हैं एवरेज बढ़ाना है तो उसमें इंजन ऑयल तो अच्छा डालना पड़ता है, लेकिन मोबिल भी अच्छा डालना पड़ता है, समझ रहे हो ना। पहले के जमाने में होता था ना, स्कूटर वगैरह होते थे, बोलते भैया मोबिल डाल दो और एवरेज नहीं आ रहा, तो कैलकुलेशन एक तरीके का मोबिल है। अगर आपने इसको अच्छा नहीं रखा तो पेट्रोल कितना ही भरते रहो, कॉन्सेप्ट कितने ही सीखते रहो, अगर आप इन चीजों को नहीं सीखोगे, टेक्निक्स को नहीं सीखोगे, तो आप नौकरी ले लोगे लेकिन आपको एक से दो साल लग जाएंगे। अगला सवाल अब देखो आंसर चाहिए मुझे, एक सौ चवालीस, टू पॉइंट सेवन फाइव, चवालीस, थ्री पॉइंट टू फाइव, जल्दी से आंसर दो। सेशन को शेयर करो यार, कम से कम चार हजार होना चाहिए बच्चे। लाइक कर दो अगर मजा आ रहा है तो। देखो फिर सेम अप्रोच है, one double four, two point seven five, दो, तीन बाई चार, तो सेम चार दूनी आठ, ग्यारह बाई चार, ठीक है, प्लस चवालीस, थ्री पॉइंट टू फाइव, तो तीन और एक बाई चार, चार तीन बारह और एक तेरह बाई चार। अब आपने इसको सॉल्व किया तो आपको आंसर मिल जाएगा। बस आपने कहा चार से काट लिया, चार तीन बारह, फोर सिक्स ट्वेंटी फोर, तो ये।